जेहन दोस्तों एक बार फिर स्वागता आप भी के अपने यूटूब चैनल पर प्रपेस्टा विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन जुरू जुरू प्रेस कर ले ताकि आपको आग्या नेवल वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे क्योंकि दोस्तों राजस्तान पुलिस बर्ती दोजार गुनिस के रिकारणि कोई भी नोटिस आता है अपडेट आती है तो हम सबसे पहले आपके सामने लेके आते तो दोस्तों राजस्तान पुलिस बर्ती दोजार गुनिस का इंतजार करें लाकों ब्यारतियों के लिए बहुती ब पूम मिनिस्ट्रियों ग्रैम अंतराले को जाएगा ग्रैम अंतराले जल्दी आपका नोटिस जारी कर सकती है तो दोस्तों आज में स्यूडियों में बात करने वाले है कि आपकी आयू सीमा और उसमें क्या-क्या बड़े बदलाव किये गे राजस्तान प्लिस बरती 2019 में तो ह आप वीडियो के अंतर जरूर बने रिजियेगा क्योंकि बहुत सारे दोस्त बार-बार कमेंट करके पूछे कि सर हाइट कितनी रहेगी साथ में एज क्रिटेरिया कितना रहा जाएगा तो दोस्तों आप वीडियो ये वीडियो आपके लिए बहुती महत पुन साबित होने वाला है आप वीडियो के अंतर जरूर बने रिजिका ताकि सारी इंप्रमिसर आपको समझ में आ जाई तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आयू सिमा की जी यां दोस्तों राजस्तान पुलिस बर्ती में आयू सिमा है वो निमन परकार से हैं तो दो एक तेह सबसे पहले आवेदन की सरेनी अगर बात करें सामाने मतलब जनरल के टेगरी की बात करें और मेल केंडिडेट की ब होनी चाहिए महिलावर की बात करें फिमेल की बात करें दोस्तों यहां तो फिमेल की जनरल के टीगरी की बात कर रहा हूं दोस्तों में 18 से 28 वर्ष के बीच में आपकी एज है तो आप इसके योगे हो मतलब आप राजस्तान पुलिस का फोर्म एपलाई कर सकते हो आप बरती हो हो सकते हो इसके बाद मैं दोस्तों बात करते हैं SC ST और OBC में इन में बात करें दोस्तों मेल कंडरेट की बात करें तो मेल कंडरेट में आपकी 𝘯ज है वो 18 से 28 वर्श के भीच मेंग है तो आप इसका Matter कीकर सकते हो और फिमेल की बात करें तो किमेल啊 SC, ST, OBC female की बात करें तो यहां आपकी age criteria रखा गया है 18 से 33 वर्ष के लगबग और पुलिस आस्रिस जिनके पापा और भाई पुलिस में उनको भी दोस्तों यहां age में छूटित इस बार दी जाने वाली है उनकी बात करें male की तो 18 से 26 वर्ष के लगबग है और female की बात करें त 18 वर्ष से 42 वर्ष के लगबग आपकी age है साथ में बात करें female की तो female की age 18 से 42 के बीच में होनी चाहिए उसके बाद में बात करें तो यहां आप देख सुर्तियों बात करते हैं height की जी यहां दोस्तों पुलिस उमिदवारों के लिए लंबा ही है वो 68 सेंटीमीटर रखी ग देट के लिए 81 से 86 आपका chest होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर के फुलाव के साथ में आपका chest है वो 86 सेंटीमीटर होना चाहिए अगर बात करें दोस्तों आदिवासी ऐरियों से वि़िलोंग करते हैं उनके लिए बात करें तो उनके लिए इसका माप्तन अलग है पुरुसों की बात करें दुस्तों तो पुरुशों की जो हाइट ummy encontrar सब्सक्राइब और महिला की बात करें तो महिला उमीदवारों कि हाइट है वह हो एक सबुटीज सैंटीमीटर आपकी होनी चाहिए उसके बाद में वजन्स की बात करें तो महिला अगर अगर वजन की बात करें तो आपका वेट है वो 43 kg होना चाहिए और सामाने महिला की बात करें तो यहाँ पर आपका 47.5 kg वेट ही होना चाहिए उसके बाद में बात करते हैं दोस्तो उसके बाद मेडिकल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ देख सकते हो आप राजस्तान पु सही है तो आप राजस्तान प्लिस के मेडिकल में आराम से फिट हो सकते हो सबसे पहले बात करते हो most important point है दोस्तों यहाँ आप देख से हो आवेदन के दोनों आकों की दरश्टी है वो six by six होना चाहिए बिना चसमे के मतलब दोनों के आपकी six by six होने चाहिए वो भी बिना चसम के और बात करें अवेर्तियों को मानसिक रूप से जागरुक होना चाहिए साथ में यहाँ देख से हो सद्रड और स्वास्ते वाला सभी सारीक विकारों और दोसों रोगों से मुक्त होना चाहिए मतलब ऐसा कोई रोग नहीं होना चाहिए उसके साथ में आवेदक को मानसिक मतलब दिमा की कोई प्रोब्लम उसके नहीं होना चाहिए। को ये सारी चीजे आपके नहीं होनी चाहिए यही सारी मेडिकल में आपके चेक की जाती है तो दोस्तों ये most important बाते हैं जो मैंने आपको बता दी इसके लाओ अगर आपके कोई भी doubt है तो आप कमेंट करके जरूर पूछी आपको उसका reply जरूर किया जाएगा तो दोस्तों आ करता है